हेलो एवरीवन आज मैं आप लोग के लिए के कामबोर डिश लेकर आई हूं चाइनीज डिश हैं आज बनाऊंगी मैं वेज मंचूरियन एंड वेज फ्राइड राइस तो चलिए मैं आप लोग के साथ ये रेस्पी शेयर करती हूं सबसे पहले हम बनाएंगे वेज मंचूरियन तो वेज मंचूरियन मनाने के लिए हमने कुछ सबजी चौप कर लिए सब फाइन चौप करना है मैं आपको बताती हूं मैंने किस से चौप किया है मेरे पास एक मैं पूरा वीडियो डालके रखा हुआ है मैं वीडियो आई बटन में लगा दूंगे आप वहां से चेक कर लिजेगा कि यह कैसे वर्क करता है यह देखिए यह है पत्तागोबी गाजर प्याज और यह मैंने हाथ से चौप किया है यह हरी प्याज मैंने ऐसा एक बतन लिए लिए और इसमें सारी सब्जीयां डाल दूंगे चार चम्मच पहले मैदा एड करूंगी और चार चम्मच ही कॉन फोर्ड करूंगी पहले पानी एड नहीं करेंगे जो सब्जीयों का पानी रहता है कुसी से पहले इसको मिक्स कर देंगे सब्जीयां ज्यादा है तो और मैदा लगे लिए चार चम्मच मैने और मैदा एड कर लिया है अगर बॉल हमारा आसाली से बनने लगा है तो अब इसमें मैदा एड नी करेंगे जब तक थोड़ा थोड़ा मैदा एड करते जाएंगे यह देखीए हमारे बॉल बहुत अच्छे बन ले लगें एक चम्मच अधरक का पेस्ट एड करूंगी एक चम्मच लैसून का पेस्ट एक चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट एक चम्मच नमक अपने टेस्ट के कोड़िंग करिए सब को अच्छे से मिक्स कर लिए इससे हम छोटे छोटे बॉल बना लेंगे और फिर इसको मैं थोड़ा देर के लिए 15-20 मिनट के लिए फ्रीज में रख दोंगी जब तक मैं बना लेती हूं दर गैस में चावल चड़ा देती हूं क्योंकि वेस्ट राइज भी बनाना है इसमें पानी चड़ा दिया है एक चमच नमक डाल रहे हूं एक चमच विनेगर डाल रहे हूं आप चाहने तो नीबू भी डाल सकते हैं जब पानी उबलने लगेगा तब इसमें चावल एड़ कर देंगे चावल का पानी इस गैस में चड़ा दिया है मंचूरियन का सौस में इस तरह बना लेती हूं आई गरम हो गई है इसमें मैं लैसून का पेस्ट डाल रहे हूं थोड़ा सा अधरक का पेस्ट डाले हूं थोड़ा सा हरी मिर्च का पेस्ट डाले हूं थोड़ा सा हरी मिर्च का पेस्ट डाले हूं थोड़ा सा हरी मिर्च का पेस्ट डाले हूं इसमें मैं कटा हुआ हरा प इसमें सोया सॉस डालेंगे, रोचमज के करी, गैस अन कर लेते हैं, थोड़ा साच चिली सॉस डालेंगे, टनेटो सॉस डालेंगे, इसमान चटनी डालेंगे, नमक डालेंगे अपने टेस्ट के कॉड़ी, थोड़ा काली मेंचे डालेंगे, अब इसमें मैं पानी एड़ कर वहीं, अब इसको थोड़ा देर पकने देर तो, जब तक इसमें चावल में भी उबाल आने लगा है, अब इसमें मैं कुछ दियर पहले चावल दोकर रख दी थी, अब इसको डाल लेती हूं, यह उबलते पाने में, सॉस में उबाल आ गया है, सॉस को अब गाढ़ा करने के लिए, दो चमच मैंने कॉण फ्लोर लिया, इसको पानी में गोल लिया है, अब इसको चलाते जाएंगे, और साथ में कॉण फ्लोर का यह जो मैंने लिक्वड बनाया है, इसको डालती जाओंगे, चावल को ज्यादा नहीं पकाना है, 60-70% तक पकाना है, खोड़ा सा हल्का सा कच्छा रहना चाहिए, इसको बस इतना ही ठेक रखे हैं, क्योंकि इसमें भी बॉल पड़ेगा, तो इसका पानी और कम हो जाएगा, यह सॉस रेडी हो है, गैस को बंद कर देती है, चावल को ऐ परात में भेला देती है, इसको ठंडा होने के लिए थोड़ा देर रख देते हैं, बॉल फ्रिज से निकाल कर ले आई हूं, और कडाही चड़ा दिया है, इसमें तेल डाल दिया है, और कडाही भी गरम हो गई है, ज्यादा तेज गरम नहीं करना है, पले एक डाल करके जैगे अशे अ हूं, और तो धूं पल्टेंगे में नित तो टूट जाएंगे ये को थोड़ा सा सिख जाएगा तब पल्टेंगे, वहाई है तो यह प् neutrूपर से थोड़ा सा तेल डाल देती है तो नहीं तूट रहे हैं तो उन्हें और भी बॉल डाल देती हूं इसको बहुत ही आराम से चलाना पड़ता है यह तो यह तूट सकते हैं यह बॉल भी रेडी हो गए है ऐसे ही तल लेना है सभी बॉल को बॉल वाली कड़ाई दूसरे गैस में चढ़ा दी है और इस तरब में फ्राइड राइस बना रहे हूं इसके लिए थोड़ा सा तेल डालेंगे इसमें मैं थोड़ा सा बटर भी एड़ करूं इसलिए तेल थोड़ा कम भी डालेंगे जब तेल गरम हो जाएगा फिर उसके बाद बटर डालेंगे घाईड राइस के लिए भी चौप कर लिया था सब्सक्राइब गाजर है सिम्ला मिर्च प्याज पत्ता गोभी और थोड़े सी हरी प्याज है कि अधूरा सा बटर एड़ कर देते हूं हरी मिर्च बाँ दिया है अगरा बाँ दिया है चाज़े प्याइबगे कि अभी में सारी सब्चियां डाल दें कि नमक पहले डाल देंगे जिसे जल्बी सब्चीज होगा सब्सक्राइब कि इधर ये बॉल भी हो गए है कि विकों कि निकाल जाती है अब इसमें सौरा सॉक करनें तो ग्रैस को भीमा कर लेते हैं दो चमाच सोया सॉस दाल देंगे एक चमाच चिली सॉस चावा को तो चला लेंगे गोखिया ने जाने चिली चावा को आराम आराम से चलाएंगे तूपना ने चली चावा सॉस फोड़ी ठंडी हो गई है तो इसको फड़ा गैस को पर रख करके गरम कर लेती हूं और फिर इसमें बॉल एड़ कर देंगे सॉस गरम होगे है इन बॉल को एड़ कर देंगे मंचूर्या में एक उबाल आ गया अब गैस को बन कर देते हैं मारा कॉम्बो रेडी हो गया यह बन गया बेज मंचूर्या एंड यह फ्राइड राइस मंचूर्य मंचूर्या खिर इसमें दीए कर देंगे हैं